स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने OPPO A83 या फिर किसी भी ओप्पो फ़ोन में कैसे आप सेटिंग को सेट कर सकते हैं। हम देखेंगे कि ओप्पो फ़ोन में सेटिंग्स में कितने फीचर्स आपको मिलते हैं और यहाँ पे सारे सेटिंग्स को आपको कैसे मैनेज करना है, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को दबाना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले तो दोस्तों आपको खोल लेना है आपके मोबाइल का सेटिंग्स। अभी सेटिंग्स में दोस्तों हमें यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शंस मिलता है, बहुत सारे फीचर्स हमें मिलता है, ठीक है। अभी देखिएगा दोस्तों हर ओप्पो फ़ोन में लगभग सेम ही होता है, 99% सेम ही होता है, और जो बहुत ही महंगा फ़ोन होता है उसमें कुछ थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा फीचर्स आपको मिल जाते हैं, बस वही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो हमें मिल जाता है यहाँ पे एरोप्लेन मोड आ जाता है आपका यहाँ पे, ठीक है। कभी-कभी नेटवर्क में आपका प्रॉब्लम आता है या फिर कभी-कभी नेटवर्क काम नहीं करता है, तब एरोप्लेन मोड को आप ऑन ऑफ करके आप, आ, उस प्रॉब्लम को सॉल्व वगैरह कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे, आ, डाटा वगैरह मिल जाता है, आ, डुअल सिम। यदि आप यहाँ पे चले जाते हो तब आपको यहाँ पे मिलता है, आ, यदि कॉल आप देखते हो, कॉल जो है ऑलवेज आस्क, यानी कि सिम वन सिम टू को, आ, जब भी आप कॉल करते हैं तब आपको शो करेगा, ऑप्शन देगा, आपको सजेस्ट करेगा कि सिम वन से करना है या फिर सिम टू से, या फिर आप डायरेक्ट डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हैं इसे, ठीक है, डायरेक्ट वन से करना है तो। चलिए बैक चले जाते हैं और यहाँ पे आप इंटरनेट देख सकते हैं। इंटरनेट पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन आपको दिया गया है सेलेक्ट करने के लिए, चेंज कर सकते हैं आप। अभी चलिए बैक चलते हैं दोस्तों। आ, यहाँ पे हमें थर्ड ऑप्शन दिया गया है वाईफाई, जो कि आपको पता ही है वाईफाई कैसे काम होता है। यहाँ पे दोस्तों और ब्लूटूथ दिया गया है, हम ब्लूटूथ कनेक्शन कर सकते हैं। और अदर वायरलेस डिवाइसेस पे यहाँ पे मेन जो है वीपीएन और हॉटस्पॉट यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। चलिए दोस्तों अभी यहाँ पे हम देखते हैं नोटिफिकेशन, आ, स्टेटस बार पे क्लिक करते हैं, तब यहाँ पे आप अपने मोबाइल का कंप्लीट, अ, नोटिफिकेशन को मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। अभी सपोज कि देखिए बैटरी परसेंटेज दिया गया है, बहुत ही बढ़िया फीचर है, बैटरी का परसेंटेज में शो करेगा आपको ये, ठीक है। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अभी देखिएगा बैटरी जो है ऑफ हो गया, परसेंटेज में शो कर रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे दोस्तों आपको, अ, रियल टाइम नेटवर्क स्पीड चाहिए, तब ये क्लिक करते हो तो कितना के बी पी एस में आपका नेटवर्क काम कर रहा है वो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पे और भी, आ, काफ़ी सारा फीचर दिया गया है। यदि आप एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन जो है मैनेज करना चाहते हैं तब मैनेज नोटिफिकेशन पे आपको जाना है। उसके बाद में यहाँ पे वो हर एक एप्लीकेशन शो करेगा जो आपके मोबाइल में इंस्टॉल्ड है, और यहाँ से आप जो है कंप्लीट अपना एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन को आप मैनेज कर सकते हैं। किसी भी ऐप के अंदर चले जाइए, अलाउ नोटिफिकेशन को आप ऑफ कर देते हो तो उस नोटिफिकेशन का, उस एप्लीकेशन का आपका कंप्लीट नोटिफिकेशन जो है वो बंद हो जाएगा। तो दोस्तों ये है, आ, एप्लीकेशन मैनेजमेंट। अभी चलते हैं यहाँ पे, आ, आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वगैरह दिया गया है। यदि आपका स्क्रीन वगैरह जो, आ, ऑफ हो जाता है फट-फट से, तब ये, यहाँ ऑटो स्क्रीन ऑफ यहाँ पे आप देख सकते हो 15 सेकेंड से लेके 30 मिनट तक का आप सेट कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों ऑटो ब्राइटनेस वगैरह आप देख सकते हैं, ब्राइटनेस आपका यहाँ पे हाई एंड लो कर सकते हैं। और यहाँ पे बहुत ही बढ़िया जो है वो आपको यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ जो है आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ जो है आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं डिफ़ॉल्ट में रख देता हूँ या फिर स्मॉल में, मैं डिफ़ॉल्ट में ही रख देता हूँ, ठीक है। चलिए बैक चलते हैं और यहाँ पे दोस्तों नाइट शील्ड आप ऑन कर लेते हैं, तब क्या होता है कि आपका यदि रात में आप ज़्यादा ही मोबाइल चलाते तब नाइट शील्ड ऑन रखते तब आपकी आँखें के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ठीक है। चलिए अभी हम बैक चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे और दिया गया है होम स्क्रीन, लॉक स्क्रीन वगैरह दिया गया है, यहाँ पे आप सेट कर सकते हो होम स्क्रीन, ड्रॉ मोड वगैरह। चलिए अभी हम चलते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यदि आपका वॉल्यूम बहुत ही डाउन है तब आप यहाँ से वॉल्यूम बढ़ा सकते हो, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे रिंगटोन सेट करने के लिए हर सिम के लिए अलग-अलग आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं रिंगटोन। मैसेज टोन दिया गया है यहाँ पे, आ, यहाँ पे क्लिक करते हैं तो काफ़ी सारा रिंगटोन आपको मिलता है। आप यहाँ पे सेलेक्ट फ्रॉम द फाइल करके अपना खुद का रिंगटोन भी भर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे डायल, डायल पे टोन, यदि आप नंबर डायल करते हैं तब आपको टोन चाहिए कि नहीं, आवाज़ चाहिए तो ये वगैरह आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे फेस कोड एंड पासकोड दिया गया है। देखिए हर ओप्पो मोबाइल में ये थोड़ा डिफरेंट रहेगा, ठीक है। किसी ओप्पो मोबाइल में आपको पैटर्न लॉक रहता है। यहाँ पे मेरा जो है लॉक स्क्रीन पासकोड दिया गया है, इसमें आप क्लिक करते हो तो आप जो है सेट कर सकते हो अपना पासकोड वगैरह, ठीक है। चलिए हम बैक चले जाते हैं और स्पेशली यहाँ पे फेस कोड भी दिया गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया फीचर्स है, आप देख सकते हो। यदि आपके मोबाइल में भी फेस कोड है तो बहुत ही बढ़िया है। अपने फेस के ज़रिए से जो है आप लॉक कर सकते हैं अपने मोबाइल को या फिर अनलॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था बहुत ही बढ़िया फीचर्स। अभी बात करते हैं लैंग्वेज एंड रीजन पे आप क्लिक करते हैं तो आप अपने ओप्पो फ़ोन के लैंग्वेज को कम्प्लीटली चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज पे क्लिक करते हैं, जो भी आपका लैंग्वेज है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपका लैंग्वेज जो है वो चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए अभी बैक चलते हैं और यहाँ पे हम देख लेते हैं एडिशनल सेटिंग्स पे आप चलते हैं, तब आपको यहाँ पे स्टोरेज, यहाँ पे date and time, keyboard and input method, ये सारा वगैरह आपको जो है शो करता है, ठीक है। तो ये जो है बहुत ही बढ़िया है, आप सेटिंग्स वगैरह कर सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए हम बैक चलते हैं और यहाँ पे सॉफ्टवेयर यदि आपका अपडेट आता है तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कौन सा सॉफ्टवेयर अपडेट है। फिलहाल मैंने कल परसों ही अपना सॉफ्टवेयर को अपडेट किया है तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है, ठीक है। This is already the latest version. तो दोस्तों अभी यहाँ पे आ, आपका अकाउंट्स वगैरह जो है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। आपका जीमेल का अकाउंट हो गया, आपका ओप्पो का अकाउंट हो गया, वो सारा कुछ आप यहाँ पे अकाउंट एंड सिंक पे चले जाते हैं, तब आप यहाँ से कम्प्लीटली मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ पे बैक चले जाते हैं, अपना एप्लीकेशन को आप यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जितना भी इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन है वो यहाँ पे शो करेगा और कंप्लीट आपका एप्लीकेशन को आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हम बैक चले जाते हैं और दोस्तों ये था काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटिंग्स जो कि ओप्पो फ़ोन में हमें मिलता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.